नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रोहित। इस वीडियो में मैं आपके साथ सिक्स क्लास की साइंस के बारे में चर्चा करूंगा, जो कि ये है फोर्थ चैप्टर। पहला पार्ट मैंने बनाया हुआ है, यदि आपने नहीं देखा तो उसको जाकर देख लीजिए। यहाँ यहाँ से हम प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल के बारे में डिस्कस करेंगे। प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल में क्या आएगा कि हमारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम अलग अलग चीज़ें प्रेफर करते हैं। जैसे हम गर्मी में जो है कॉटन कपड़ा पहनते हैं ताकि हमारे जो पसीना होता है शरीर में वो कॉटन सोख लेता है। तो कॉटन की ये प्रॉपर्टी हुई कि वो पसीना गर्मी में सोख लेता है। और जो है सर्दी में हम वूलन कपड़े पहनते हैं क्योंकि हमारे शरीर को गर्म बनाए रखता है। तो इसी इसी तरह रिक्वायरमेंट के हिसाब से हर एक मटेरियल की अलग अलग प्रॉपर्टी होती है। जैसे जो है ब्रिज बनाने के लिए हम लोग आयरन का इस्तेमाल करते हैं, वो स्ट्रॉन्ग रहता है काफ़ी, तो इसीलिए हम लोग उसका ब्रिज बनाने में आयरन का इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह हम water, milk, tea, coffee, juice आदि को स्टोर करने के लिए ग्लास, प्लास्टिक और स्टील टम्बलर का इस्तेमाल करते हैं या केन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे इन्होंने फिगर में दिखाया गया है कि इन्होंने लिक्विड को स्टोर करने के लिए पेपर और क्लोथ में इन्होंने स्टोर किया तो इनका सारा जो लिक्विड वो बह गया है। इसी को हम लोग किसमें स्टोर करने, लिक्विड को हम लोग कहाँ स्टोर करेंगे? प्लास्टिक ग्लास में या स्टील टम्बलर में या केन में, जो जो कि स्टील से ही बनी रहती है, या वेसल में स्टोर करेंगे। कॉटन में और पेपर में ये लिक्विड जो है हमारा स्टोर नहीं हो सकता। तो इन्हीं के गुण के आधार पर अलग अलग प्रॉपर्टी हम पढ़ेंगे। पहली प्रॉपर्टी हमारी है जो है अपीयरेंस है। अपीयरेंस में अपीयरेंस में मेन आता है कि वो प्रॉपर्टी मतलब वो मटेरियल कैसा हमारा दिखने में कैसा है, कि जैसे जो है एल्यूमिनियम, कॉपर, गोल्ड, सिल्वर, ये देखने में हमारा मेटल है, चमकदार रहते हैं। इनको चाहे दो टुकड़ों में काटा जाए तब भी इनकी अपीयरेंस वैसी की वैसी रहती है। ये यानी कि लस्चर रहते हैं, लस्चर मतलब चमक चमक चमकदार रहते हैं ये। और दूसरी तरफ अगर हम देखा जाए अपीयरेंस में कि जो है प्लास्टिक, पेपर, वुड, जो है लकड़ी, ये सब हमारे जो हैं ये चमकते नहीं हैं, ये हमें भद्दा मतलब दिखाई देता है, ये इनमें चमक नहीं रहती है। तो इसी ऑब्जर्वेशन को इन्होंने किया है कि एक पाइप है ये चमकदार, इसी को दो हिस्सों में काट दिया गया है तो तब भी इसकी जो पाइप की चमक है वैसी की वैसी है, ये चमक रही है। तो ये भी एक प्रॉपर्टी है कि कौन कौन से गुण जो हैं चमकने के लिए होते हैं। जैसे कि अब गोल्ड है, सिल्वर है, ये सब हमारा क्या रहता है, गहने बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और नॉन मेटल में भी जो डायमंड है वो चमकता रहता है। मैं और जो गहने बनाने के लिए सोने का और चांदी का इस्तेमाल मुख्यतः किया जाता है। आगे हम लोग प्रॉपर्टी डिस्कस करते हैं जो कि है हमारी हार्डनेस। हार्डनेस में क्या होता है कि जैसे यहाँ पे लिखा गया है कि material which can be compressed और स्क्रैच्ड ईजिली, जो मटेरियल जो है ईजिली कंप्रेस और स्क्रैच हो जाते हैं उनको सॉफ्ट मटेरियल कहा जाता है। दूसरी तरफ है जो मटेरियल डिफ़िकल्ट होते हैं या कठिन होते हैं या कठिनाई होती है कंप्रेस करने में, उनको हम हार्ड मटेरियल कहते हैं। उदाहरण के लिए जो कॉटन और स्पंज है वो हमारा सॉफ्ट रहता है और दूसरी तरफ जो आयरन है वो हार्ड रहता है। अब आगे हार्डनेस का आपको पता लग गया होगा, यानी कि जो दबाने में ना दबे उसको हार्ड कहेंगे, जो दबाने से जब दब जाएगा इजीली उसको सॉफ्ट कहेंगे, सॉफ्ट मटेरियल कहेंगे। अब अगली प्रॉपर्टी है हमारी सॉल्युबल और इनसॉल्युबल। सॉल्युबल होता है कि जैसे नमक या शुगर को हमने पानी में डाला, वो अच्छी तरह से घुल जाता है, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, सॉल्युबल कहेंगे, क्योंकि वो घुलने के बाद हमें दिखाई नहीं पड़ता है फिर कहाँ गई चीनी, चीनी का पता नहीं चलता है, तो वो हमारा क्या आएगा, सॉल्युबल आएगा। इनसॉल्युबल में आएगा कि जैसे हमने पानी में रेत डाल दी है तो वो हमें नीचे बैठी हुई दिखाई देती है, तो उसको हम इनसॉल्युबल कहेंगे। आशा करता हूँ ये प्रॉपर्टी आपको समझ में आ गई होगी। अब आगे यहाँ पे इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया हुआ है, वही जो मैंने बताया है कि चीनी डाली इन्होंने घुल गई है, लेकिन रेत भी जो नहीं घुली है। उसके बाद इन्होंने पानी उस पानी में ऑयल डाला, वो भी उसकी सरफेस पे आ गया, वो भी अच्छी तरह नहीं घुला। तो इसी के बारे में इन्हें इन्होंने दिखाया गया है यहाँ पे। अब यहाँ पे आगे 4.3 में जो है दिया गया है कि साल्ट जो है डिसअपेयर कंप्लीट हो जाता है, शुगर भी हो जाती है और सैंड नहीं होती, चाक चाक पाउडर जो है ये भी नहीं होता, साडस्ट ये भी नहीं होती है। तो ये इसी के बारे में यहाँ पे बताया गया है कि जो यानी कि पानी में घुल जाएं और हमें दिखाई ना दे वो सोलबल का कहलाएंगे, और जो है इनसॉल्युबल वो कहलाएंगे जो हमें पानी में डालने के बाद वो दिखाई पड़ते हैं, जैसे रेत।
अब आगे हम अगली, अगला डिस्कस करते हैं, अगली solubility of common liquid vinegar. जैसे कि इसमें क्या हम लोग देखेंगे कि जैसे हमारा सिरका रहता है या नींबू का, नींबू रहता है, नींबू का जूस, उसको हम लोग पानी में डाल देते हैं तो वो घुल जाता है, तो उसको सॉल्युबिलिटी ऑफ लिक्विड कहेंगे कि यानी कि वो पानी में अच्छी तरह से मिक्स हो, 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 हो गया है। और जो है दूसरी तरफ अगर ये मस्टर्ड ऑयल लिया जाए, कोकोनट ऑयल, केरोसिन लिया जाए, तो अगर इसको आप पानी में डालेंगे तो ये घुलेगा नहीं, ऊपर ये तैरता रहता है। तो इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। अब आगे हम अगली प्रॉपर्टी डिस्कस करते हैं कि कौन सी वस्तुएँ तैरती हैं और कौन सी पानी में डूब जाती हैं, इसके बारे में चर्चा करते हैं। अब जैसे यहाँ पे फिगर में दिया गया है कि इन्होंने बहुत सी चीज़ें, some object float in water while other sink in it, मतलब कुछ जो है डूब गई हैं और कुछ ऊपर तैर रही हैं। जैसे वो लकड़ी है और बॉल है, ये तैर रही है, और जो है चाबी है और पैसा है वो है नीचे डूब गया है पानी में। तो ये कौन सी प्रॉपर्टी होती है इसके बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। ये इसके लिए आपको समझना पड़ेगा कि अगर जो है पानी का, ध्यान से इसको देखिएगा, सुनिएगा, अगर पानी का जो वॉल्यूम, पानी का जो पानी की डेंसिटी अगर ज़्यादा रहेगी मटेरियल से तो वो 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 चीज़ जो है वो डूब जाएगा। अगर पानी की डेंसिटी मटेरियल से कम रहेगी तो वो उस पर फ्लोट करेगा। जैसे लकड़ी की डेंसिटी पानी से कम रहती है तो ऊपर वो फ्लोट करता है। और जो चाबी की और ये नेल, आयरन नेल डाली जाएगी, कील, इसकी डेंसिटी आयरन की पानी से ज़्यादा रहती है तो इसलिए ये पानी में डूब जाती है। इसको ध्यान से आप लोग नोट कर लीजिएगा। आगे जो है ट्रांसपेरेंसी क्या होती है इसके बारे में चर्चा करते हैं। ट्रांसपेरेंसी में जैसे फिगर में दिखा रहा है कि एक इन्होंने शीशा सा लिया हुआ है, तो एक में जो नीचे वाला फिगर है इसमें दिखाई पड़ रहा है कि इनको आर पार दिखाई दे रहा है। दूसरे वाले में जो है राइट साइड में उसमें धुंधला दिखाई दे रहा है, और तीसरे वाले में जो लेफ्ट साइड में है यहाँ पे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा। तो इनको, इनका अलग-अलग रहता है, जिसमें पूरी तरह दिखाई दे रहा है नीचे वाले फिगर में, उसको हम ट्रांसपेरेंट मटेरियल कहेंगे। इसमें लाइट और हम क्लियरली देख सकते हैं आर पार। और जो दूसरा है राइट साइड में, इनको कहेंगे ट्रांसलूसेंट मटेरियल, जो कि यहाँ पे दिया गया है। आप फिगर समझ लीजिए, जो कि ट्रांसलूसेंट मटेरियल है उसमें हम पार्शियली देख सकते हैं और लाइट भी जो है पार्शियली पास होगी। और तीसरा है ओपेक मटेरियल है, जिसमें बिल्कुल भी नहीं दिखाई दे रहा है। लेफ्ट साइड में जो फिगर है उसको हम ओपेक मटेरियल कहेंगे। इसमें ना ही लाइट पास होगी ना ही जो है दिखाई देगा।
अब जैसे इसमें पहले ओपेक मटेरियल में पहला दिया गया है तो इसमें उदाहरण क्या आ जाएगा, दीवार आ जाएगी या लकड़ी का कोई सामान भी, लकड़ी का कोई भी सामान ले लीजिए, उसमें आप आर पार नहीं देख सकते हैं। और तीसरे में जो ट्रांसपेरेंट दू, दूसरा जो है ट्रांसपेरेंट ट्रांसपेरेंट में शीशा आ जाएगा। और जो सर्दियों में हम लोग उस पर फॉग जम जाती है तो हमें तब भी कम दिखाई देता है, वो आ जाएगी फॉग जो पड़ी रहती है शीशे पे। ट्रांसलूसेंट ट्रांसलूसेंट ट्रांसपेरेंट जो है, ट्रांसपेरेंट में क्या रहेगा कि जैसे ग्लास रहेगा और जो शीशा लगा रहता है बाइक वगैरह में, बाइक नहीं उसमें फोर व्हीलर में वो शीशा वो भी ट्रांसपेरेंट रहता है, उसमें से हमको इजीली दिखाई देता है। तो ये इसके उदाहरण हैं। अब आगे हम लोग देखते हैं कि अब जैसे यहाँ पे इन्होंने क्या किया है कि ट्रांसपेरेंट जो है ग्लास यूज़ किया है ताकि इनको दिखाई दे कि कौन से डब्बे में क्या रखा हुआ है। जैसे ये 4.8 फिगर में दिया गया है ताकि ये ट्रांसपेरेंट रहेगा तो ये बिस्किट और किसमें स्वीट रखा गया है, किसमें क्या रखा गया है, इजीली पता चल सके, इसलिए इन्होंने ट्रांसपेरेंट मटेरियल यूज़ किया हुआ है। तो इसका फ़ायदा यही हुआ है। आगे हम लोग देखते हैं, यही इसमें दिखाया गया है कि ट्रांसलूसेंट क्या होता है, इसी के बारे में सब बताया गया है। अब आगे हम keyword के बारे में डिस्कस करते हैं। keyword में क्या-क्या होता है। हार्डनेस आपको पता ही है कि आयरन हार्ड रहता है और दूसरी तरफ स्पंज और कॉटन सॉफ्ट रहता है। इनसॉल्युबल वो है जो वाटर में घुले नहीं। लस्चर चमक होती है कि कौन सी वस्तु कितनी चमक रही है। मटीरियल क्या होता है, मटीरियल से ही हमारा वस्तुएँ बनती हैं। मेटल क्या होता है, मेटल में चमक पाई जाती है। ओपेक क्या होता है, ओपेक जो रहता है जिसमें हमको आर पार बिल्कुल दिखाई ना दे। रफ क्या होता है, रेफरेंस होती है कि जैसे लकड़ी रफ ही रहती है लगभग जब इसको काटी जाती है, खुरदरी यानी कि रफ। और जो हमारे घर के बर्तन वगैरह रहते हैं ये प्लेन रहते हैं। और जो हमारी बिना प्लास्टर के दीवार रहती है वो भी रफ रहती है, उसका उदाहरण समझ लीजिए। सॉल्युबल क्या है, सॉल्युबल में वाटर में वस्तुएँ जो अच्छी तरह से घुल जाएं और हमें दिखाई ना पड़ें, जैसे चीनी को डाल देंगे पानी में घोल देंगे तो वो चीनी हमें दिखाई नहीं पड़ेगी। ट्रांसलूसेंट क्या होता है, जिसमें हमको पार्शियली दिखाई दे और पार्शियली लाइट पास हो। ट्रांसपेरेंट क्या होता है, जिसमें पूरी तरह दिखाई दे और पूरी तरह ही हमें लाइट उसमें पास हो सके। आशा करता हूँ ये आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।